नमस्कार साथियों, स्वागत आप सभी का। बहुत सारे लोगों की ये समस्या है कि सर हम goals बनाते हैं, हम डेली लिखते भी हैं कि आज हम इतने सारे काम पूरे कर देंगे, लेकिन होता जाता कुछ भी नहीं है। तो ये वीडियो खास उनके लिए। पहली नंबर बात, goals बनाने बहुत अच्छी बात है। अगर आप एक दिन पहले गोल बनाते हो रात को सोते वक्त, तो नींद के वक्त सबकॉन्शियसली आप उन goals के लिए तैयार हो जाते हो और उन goals की पूरे होने की जो दर है वो भी ज़्यादा हो जाती है। goals कम से कम रहे, कुछ बड़े goals हो, एक गोल कम से कम एक घंटे या डेढ़ घंटे में ख़त्म हो जाए, इससे बड़ा गोल एक दिन के लिए आप नहीं बना के रखो। तो ऐसे तीन goals हो सकते हैं, तीन से कम रखो तो ज़्यादा बढ़िया। कुछ छोटे goals भी रखो जिनसे आपको खुद को भी मोटिवेशन मिले। वो गोल 20 मिनट 25 मिनट में कंप्लीट हो सकते हैं, वो पर्सनल goals हो सकते हैं और वो कुछ और भी goals हो सकते हैं। कुछ ऐसे भी goals हो सकते हैं जो आपके मन के लिए हो, कि आप कहीं पर घूम के आओगे या किसी बेस्ट फ्रेंड से आप बात करोगे, कुछ ऐसे भी चीज़ हो सकती है जो आपको खुद को खुश रखे। मैं फिर से उसी पे आता हूँ, goals क्यों नहीं काम करते? साथियों, अपना जो माइंड है वो एक पैटर्न में काम करता है। पैटर्न जिसको मैं और आसान कर सकता हूँ, हैबिट। आपकी कोई एक हैबिट बन जाती है, फिर उसके बाद में वो माइंड उस हैबिट को पूरा करने के लिए अपना पूरा जी जान लगा देता है। तो मैं चाहता हूं कि आप भी अपने goals के पीछे ना भागकर, goals आप बनाओ लेकिन goals के पीछे, goals के बैकग्राउंड में एक हैबिट काम करे जो आपके goals को पूरा करवा दे। तो उस हैबिट को क्या कहेंगे, उसको कहेंगे हम सिस्टम। कि आप गोल बनाने के साथ में सिस्टम भी बनाओ उन, उन गोल का पूरा करने का। ये सिस्टम कैसे बनता है मैं आपको बताता हूँ। साथियों, जैसे कि आपकी लाइफ का, या मैं अगर खुद की बताऊँ तो मेरा एक सिस्टम हो सकता है। जैसे सुबह उठने के बाद मैं अपने माइंड को ठीक करने के लिए, उसको पॉजिटिव करने के लिए, जैसे मैंने सबको बता रखा है कि सेवर्स टेक्निक होती है, तो मेरा पहला सिस्टम होता है सेवर्स टेक्निक। उसमें लगभग एक डेढ़ घंटे का वक्त लगाना है। तो मैंने सेवर्स टेक्निक का सिस्टम बना रखा है कि लगभग छः बजे, साढ़े छः बजे, सात बजे के लगभग मैं सेवर्स टेक्निक स्टार्ट करूंगा और एक डेढ़ घंटे यानी आठ, साढ़े आठ, नौ बजे तक मैं उसको कंप्लीट कर लूँगा। तो ये एक सिस्टम हो गया। उसके बाद में आता है विस्डम हावर। तो इसके अंदर मैं लगभग एक, एक घंटा या डेढ़ घंटा कोई अच्छी किताब पढ़ूंगा, कुछ विस्डम लेने के लिए, कुछ ज्ञान लेने के लिए। तो ये एक सिस्टम हो गया, हर रोज़ मैं वो काम करूंगा, तो ये एक सिस्टम हो गया। उसके बाद आता है कि पेशेंट केयर, यानी मैं अपने मरीजों को बहुत अच्छे से देखूंगा, मैं उनके लिए अपना टाइम डेडिकेट करूंगा, मैं उस पर अपना समय लगाऊंगा। तो सुबह दस बजे से लेके जैसे एक, एक बजे तक मेरा विस्डम हावर है।
और उसके बाद में फिर जो दो या दो ढाई बजे से लगा के शाम के पाँच छः बजे तक फिर मेरा विस्डम हावर चलता है। विस्डम हावर में पेशेंट केयर चलता है कि मैं उस वक्त वही चीज़ें करता हूँ। और शाम के वक्त कि थोड़ा सा एक्सरसाइज को लेकर, स्पोर्ट्स को लेकर, तो वो मेरी एक हैबिट है। अब मैं उस हैबिट से रिलेटेड गोल बनाऊंगा, तब उस वक्त जब मुझे ये हैबिट करनी होगी हर रोज़, तो मैं क्या करूँगा, वो goals हैं उनको उठाकर वहाँ पर लगा दूंगा कि इस वक्त मैं ये गोल करूँगा। मैंने ये गोल में बनाया कि आज मुझे कोई एक अच्छी बुक जो कि है एक ऑथर की जिसका नाम है डेल कार्नेगी, उसकी मुझे ये बुक पढ़नी है, उसमें मुझे चैप्टर नंबर तीन और चार पढ़ना है। ये मैंने गोल बनाया। अब जब मेरा विस्डम हावर आया, जब मुझे पढ़ने का अपने आप मन हुआ, जब मेरा रोज़ का पैटर्न है वो, उस वक्त मैंने उस गोल को फिट कर दिया और मैंने उस उसको कंप्लीट कर दिया। इस प्रकार से मैं गोल को ज़्यादा से ज़्यादा पूरा कर पाया और ये एक मेरा डेली का सिस्टम हो गया, एक पैटर्न हो गया और इस प्रकार से मैंने गोल जो है वो अचीव कर लिए। उम्मीद है मैं जो चीज़ बताना चाहता हूँ, आप तक पहुँचाना चाहता हूँ, आप उसे समझे होंगे। कोई कन्फ्यूज़न हो तो मुझे आप ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन में। आपको ये वीडियो कैसी लगी ये भी बताना। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।